हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो चलिए और एक वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जो मैं STRATEGY आपके लिए लेकर आया हूँ, इसमें कवरेज काफ़ी अच्छा है। 32 नंबर्स टोटल कवर होते हैं इसमें। तो देखते हैं किस तरह से इसका सेटअप है। तो यह है Roulette टेबल, 10,000 का बैंकरोल है अपना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये स्पिन होने देते हैं। देखिए गाइज, इसमें कवरेज ज़्यादा है, इसका मतलब आप एक चीज़ समझ लीजिए, अगर कहीं भी बेट लूज़ होती है, ठीक है, तो ऐसे सिनेरियो में क्या होगा कि कवर अप करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ सकते होंगे। तो चलिए इसको किस तरह से इसका सेटअप है, कैसे प्लेसमेंट है, मैं आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले अब मैं जो यहाँ पर बेट कर रहा हूँ, ठीक है, 10,000 का बैंकरोल है, 100 रुपीज़ की बेट है, मतलब 100 रुपीज़ का चिप साइज़ है। तो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखिए, फर्स्ट डज़न पे 6 यूनिट, सेकंड डज़न पे 6 यूनिट और स्क्वायर बेट जो है लास्ट डज़न में 2 स्क्वायर पे 2-2 यूनिट रखने हैं। तो टोटल ये कितने हो गए, ये हो गए टोटल 16 यूनिट की बेट हो गई, मतलब 1600 की, ठीक है। तो देखते क्या हिट हुआ है सेकंड डज़न। अब देखिए 1600 की बेट थी, बेट पास हुई है तो 200 इसमें मिला है अपने को, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं इसका जो प्रॉफिट रेशियो है वो काफ़ी कम है, तो इसी के लिए, क्योंकि कवरेज इसमें बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जो भी आप बेट प्लेस कर रहे हो ध्यान से करना है, चिप साइज़ जो है वो सोच समझ के रखिए इसमें। तो अब यहाँ पर मैंने रीबेट किया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, देखिए बेट जो है वो मिस होने के चांसेस बहुत ही कम है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि मिस नहीं हो सकती है, ठीक है, हो सकती है। अब फर्स्ट और सेकंड डज़न जो हमारा है वो पूरी तरीके से कवर है और थर्ड डज़न में टोटल 8 नंबर कवर है, तो 4 प्लस 5, 5 नंबर्स ही बचे हैं जो कवर नहीं है, ठीक है। अब इसमें मैंने फर्स्ट और सेकंड डज़न पे 6-6 यूनिट रखे हैं, ठीक है, और लास्ट डज़न को चुना है जिसमें 2-2 यूनिट है, 2 स्क्वायर बेट में। अब इसको आप अलग तरीके से भी कर सकते हैं, मतलब आप फर्स्ट और थर्ड डज़न भी ले सकते हैं, ठीक है, 6-6 यूनिट रख सकते हैं, और मिडल जो डज़न है, सेकंड डज़न है, उसमें भी आप स्क्वायर बेट लगा सकते हैं। तो वो अपने हिसाब से आप उसको देख सकते हैं, ऐसा कोई इसमें थंब रूल नहीं है कि ऐसे ही आपको प्लेसमेंट रखना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर स्क्वायर बेट हिट हुआ है तो भी 1800, मतलब 200 का पर स्पिन में हमें प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। अगर यही आप STRATEGY 10 रुपीज़ से खेलेंगे तो टोटल बेट आपकी आएगी 160 रुपीज़। तो एक मेरे हिसाब से आ, मैं एक सजेशन देना चाहता हूँ इसमें, वो क्या है गाइस, देखिए आपको एक चीज़ समझना होगा, वो ये है जो हमारा बैंक रोल है और जो हम बेट प्लेस कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे मैं बेट प्लेस कर रहा हूँ 1600 की, ठीक है, उसके रिटर्न में मुझे 200 का प्रॉफिट मिल रहा है, सही है। जैसे मैं बेट लगा रहा हूँ 1600 की, विन होने पे 200 का मुझे वहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है। तो अगर मान लीजिए ये 10,000 के बैंक रोल में मैं 10 रुपीज़ से प्ले करता हूँ, ठीक है, तो प्रॉफिट कितने का होगा, 20 रुपीज़ का होगा, राइट। तो वो 20 रुपीज़ कोई मायने नहीं रखते, मतलब इस बैंक रोल में अगर मान लीजिए मुझे 10% करना है, ठीक है, 10% करना है, तो 20 रुपीज़ से मुझे कितना टाइम लग जाएगा, नहीं हो सकता है ना, मतलब होने के लिए हो सकता है मगर टाइम बहुत लगेगा और उसके बीच में जो है बेट लूज़ भी हो सकती है। तो देखिए जहाँ पर स्प्रेड ज़्यादा होता है, कवरेज ज़्यादा होता है ना, वहाँ पे बेट प्लेसमेंट का जो रेशियो होता है उसका थोड़ा हाई रखना चाहिए, ठीक है। अब मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगा आप क्रेज़ी अमाउंट लगा दो, ऐसा नहीं है, मगर एक आप चीज़ सोचिए कि अब यहाँ पे 200 का मुझे पर स्पिन में प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, जहाँ मेरी विन हो रही है स्पिन। तो मान लीजिए 10,000 का मुझे 10% चाहिए, ठीक है, तो फिर क्या कैलकुलेशन होगा कि मुझे 1000 रुपीज़ चाहिए, राइट, तो मेरी कितनी बेट पास होनी चाहिए यहाँ पे, 5, और 5 बेट कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आप अभी देखेंगे बात करते करते सेशन स्टार्ट होके 5 मिनट भी नहीं हुए हैं और हमारा अभी ये बेट मैंने लगाई, नहीं तो ऑलरेडी हमारा 11,000 का बैंक रोल हो चुका था, राइट। तो अभी यहाँ पे देखिए 10 आया है, अब आप बैंक रोल देखिए 11,200, मतलब हमने 12% ऑलरेडी ले लिए हैं। गाइज यही चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए मैं बहुत बार बोलता हूँ, मेरे बहुत सारे वीडियोस में मैं हमेशा बोलता हूँ, हमको हराने वाली STRATEGY नहीं होती है या कोई गेम हमको नहीं हरा रहा है, ठीक है, वो अपनी जगह पे सही है मगर हम अपनी जगह पे गलत है, ठीक है। हमको क्या चाहिए होता है ना, हमको ये चाहिए होता है कि हमको स्प्रेड भी ज़्यादा चाहिए होता है, ठीक है, 37 में से हमारे 35 नंबर कवर होने चाहिए, हम ये भी सोचते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज होना चाहिए और हमको प्रॉफिट भी होना चाहिए, हमारा बैंक रोल जो है वो डबल ट्रिपल होना चाहिए। ये सब चीज़ें सोचते हो ना गाइस, इसके वजह से हमारा लॉस होता है। हर चीज़ को एक सिस्टमेटिक वे में लीजिए, प्लानिंग के साथ में लीजिए। अब ऐसा मत समझिए कि मैं गैम्बलिंग की तरफ कोई आ, ये कर रहा हूँ कि आप इसको खेले ही, ठीक है, मैं उनके लिए बात ही नहीं कर रहा हूँ।
मैं उनके लिए बात कर रहा हूँ कि जो ऑलरेडी इसमें आ चुके हैं और बाहर नहीं निकल पा रहे और कुछ अपना थोड़ा बहुत कवर करना चाहते हैं। तो बहुत सारे तरीके होते हैं, मगर उसमें क्या होना चाहिए ना, आपका माइंड आपके कंट्रोल में होना चाहिए। सबसे पहले तो ये सीखिए, ठीक है। दूसरा, किसी भी STRATEGY को प्ले करते वक्त उसका पूरा कैलकुलेशन कीजिए कि मैं कितने की बेट रखूँगा, ठीक है, उसमें से मुझे कितना आएगा और कितना स्पिन मुझे खेलना पड़ेगा कि मेरा टेन परसेंट हो जाए या जो आप टारगेट लेके चल रहे हो वो कंप्लीट हो जाए। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्सटीन परसेंट मतलब टेन के का बैलेंस है अभी और मैंने वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की बेट लगाई। मान लो ये बेट फेल भी जाती है तो मैं फिर से ब्रेक इवन पे आ जाऊँगा, लॉस नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं चाह चाहता हूँ तो स्टॉप कर सकता हूँ, मगर मुझे टेस्ट करना है, वीडियो बनाना है, इसलिए मैं आगे इसको प्ले कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ गाइस देखिए, ये मैं जनरल हर STRATEGY के लिए बात कर रहा हूँ। प्रॉब्लम वहीं पे होती है ना जहाँ पे आपका कैलकुलेशन गड़बड़ हो जाता है। मिस कैलकुलेशन के वजह से सब दिक्कत स्टार्ट होती है। फिर आप किस चीज़ पे दोष देते हो कि STRATEGY बेकार है, वो नहीं चल रही है, ये वो जो भी चीज़ है। अब देखिए यहाँ पे हमारा लॉस हुआ है। अब यहाँ पे लॉस हुआ, अब मैं छः सात मिनट से प्ले कर रहा था, ठीक है, फिफ्टीन सिक्सटीन परसेंट हो गया था। मैंने यहाँ पे सेशन ड्रॉप नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो क्या हुआ, लॉस हुआ और जितना भी प्रॉफिट हुआ था अपना वो प्रॉफिट पूरा उसने साफ कर दिया, मतलब प्रॉफिट बचा ही नहीं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर क्या किया है, मैंने यहाँ पे डबल किया है इसको, ठीक है। अब मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप डबल करें ही, नहीं करोगे तो आठ स्पिन लगेंगी आपको कवर करने के लिए, और अगर डबल करते हो तो फोर पिन स्पिन में कवर होगा, ठीक है। अब यहाँ पर भी और एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए ऐसी STRATEGY में एक आध बार डबल करना जायज़ है, क्यों मालूम है, ठीक है। मैं देखो जो भी आपको एडवाइस दूंगा मैं टू डो एकदम पॉइंट पे दूंगा, और ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ भी अनाप शनाप बकवास करूंगा और वो चीज़ें नहीं। मैं आपको एग्जैक्ट मैं आपको इसका गणित बताता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे नंबर से थर्टी टू कवर, ठीक है, और हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है क्योंकि पाँच ही नंबर जो है वो एक्सपोज है। अगर उनमें से कोई आता है तो हमारी बेट यहाँ पर लूज़ होगी, ठीक है। सबसे पहले बात तो ये समझिए। दूसरा, अब मान लीजिए यहाँ पे हम डबल नहीं भी करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, टाइम जाएगा, और जितना टाइम जाएगा ना, जितनी स्पिन बढ़ेगी ना, उतना आपका रिस्क का फैक्टर बढ़ते रहेगा। आप समझ रहे हैं। अब देखिए दो स्पिन हुई है, मैंने हाफ जो लॉस हुआ था उसको कवर कर लिया, मैंने एज it is रखा है, ठीक है। मैंने जो बेट लगाई थी ना, डबल की थी ना, उसको एज it is रखी हुई है, ठीक है, अभी तक के लिए तो रखी है। मैं आपको ये चीज़ समझाना चाहता हूँ, ऐसी जहाँ पर कवरेज ज़्यादा होता है ना तो वहाँ पे हमारे हिट के चांसेस ज़्यादा होते हैं, वहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप वहाँ पे डबल कर सकते हो, ट्रिपल भी कर सकते हो। मगर एक बात ध्यान में रखिए, अगर फिर वहाँ पर अगर बेट लूज़ होती है तो आपको सेशन बंद करना है, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट बेट पास ही होगी या जो भी है। देखो, हर सिनेरियो के लिए रेडी रहिए, अपना एक बजट बनाइए, strategy का पूरा कैलकुलेशन करिए कि कितने की बेट है, कितना रिटर्न्स आएगा, मुझे ten percent, fifteen percent, twenty percent लेना है, अच्छा ये लेने के लिए मुझे कितनी बेट पास करनी पड़ेगी, उतनी बेट पास करने के लिए मेरा कवरेज सफिशेंट है क्या इस strategy का। देखिए ये सारी चीज़ें अगर आप कैलकुलेट करोगे ना तो इससे एक चीज़ होगी, क्या होगी मालूम है, आपका पैसा बचेगा, ठीक है। और यही तो सबसे बड़ी बात है, आप क्यों खेल रहे हो, आप किस चीज़ के लिए प्ले कर रहे हो, उसी चीज़ के लिए प्ले प्ले कर रहे हो ना आप। आप बढ़ाने का नहीं बचाने का सोचिए, ठीक है। अगर आप बचा लेंगे ना तो अपने आप बढ़ेगा, मगर हम वो चीज़ नहीं सोचते हैं, ठीक है। हम बस इतना सोचते हैं कि कितना जल्दी हमको वो मिले। देखो ऐसा नहीं होता है, हर चीज़ में ना जल्दबाजी करके नहीं चलता है। तो अब देखिए यहाँ पे 11,600, ठीक है, मैंने यहाँ पर बेट नहीं लगाई, मैं आपको समझाता हूँ। मैंने चार, मैंने डबल किया एक बार और चार राउंड खेले। अब चारों मेरी पास हुई। क्यों पास हुई? क्योंकि ऑब्वियसली यार मेरा 32 नंबर का कवरेज है, बहुत कम चांसेस है कि मेरी बेट लूज होगी। इसका अलग तरीके से एग्जांपल लीजिए, कैसे लीजिए मालूम है, टेबल में जाइए और दस-दस रुपए के ना सिर्फ 5 नंबर लगाइए, कितने परसेंट चांसेस होगा कि वो 5 नंबर हिट हो जाएंगे? नहीं ना, बहुत कम होगा ना। तो यही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। आप इसको अलग तरीके से ले सकते हो, सोच सकते हो। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक बड़ी बेट लगा रहा हूँ, ठीक है। मैं बस आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि जहाँ पर कवरेज ज़्यादा होता है वहाँ पर हिट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं बजाय मिस होने के, ठीक है। तो वो एक अपॉर्चुनिटी है, वहाँ पर हम उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो किस तरह से ले सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं उसके लिए, आप अपनी बेट को इंक्रीज़ कर सकते हैं अगर लॉस के सिनेरियो में। देखिए यहाँ पर मैंने इंक्रीज़ करके लगाया, ठीक है, तो वो कॉन्फिडेंस था मेरे अंदर। अब यहाँ पे 12,600 का हमने बैंकरोल बनाया है, जो कि 26% होता है हमारे इनिशियल जो स्टार्ट किया था वहाँ पे, ठीक है। तो मुझे सिर्फ आपको strategy नहीं दिखाना है, मुझे strategy के साथ साथ में आपको समझाना है कि किस तरह से आप इसको सही ढंग से प्ले कर सकते हो। तो गाइज होपफुली वीडियो पसंद आया होगा। चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।